हाईकोर्ट के द्वारा जाति जनगणना पे रोक लगाए जाने का सांसद राजीव प्रताप रूढ़ी ने किया स्वागत। अमनौर सारण। सारण सांसद के आवासीय सभागार अमनौर में संसदीय क्षेत्र के भाजपा कार्यकर्ताओं का सम्मेलन आयोजित हुआ, जिसमें सोनपुर विधानसभा क्षेत्र के कार्यकर्ताओं ने चढ़ बढ़ के हिस्सा लिया। शनिवार को इस बैठक में कार्यकर्ताओं ने जहां सांसद रूढ़ी के कार्य उपलब्धियों पर चर्चा किया, वहीं कई मुद्दों को भी उठाया, जिसमें सिवान से पाटलिपुत्र जाने वाली ट्रेन को पटना तक ले जाने की मांग किया। साथ ही सोनपुर में पोस्टमार्टम की सुविधा बहाल कराने की भी मांग किया। सांसद राजीव प्रताप रूढ़ी ने कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए सारण के विकास कार्यों को बखान किया। उन्होंने कहा कि बिहार के सारण एकलौता जिला है जहां बिजली, गैस, सड़क, पुल पुलिया पर्यटक के क्षेत्र में बेहतर कार्य हुआ है। हाईकोर्ट ने पिछले गुरुवार को जाति आधारित गणना पे तत्काल प्रभाव से रोक लगा दी है। सांसद रूढ़ी ने पटना हाई कोर्ट के द्वारा रोक लगाए जाने के फैसले का स्वागत किया। उन्होंने यह भी कहा कि अपने आप एक बड़ा मुद्दा है। उन्होंने कहा कि यह सर्वे नहीं सेंसेक्स था, जो इस तरह का अधिकार सिर्फ पार्लियामेंट को होता है। आगे श्री रूढ़ी ने कहा कि जिस तरह से पटना उच्च न्यायालय ने यह रोक लगाया है, मुझे विश्वास है कि अब ये जो फैसला आएगा बिहार के हित में आएगा। वहीं कर्नाटक विधानसभा पे पूछे जाने पे श्री रूढ़ी ने कहा कि कर्नाटक की स्थितियां बदल गई हैं, वहां भारतीय जनता पार्टी की पूर्ण बहुमत से सरकार बनने की भी बात कही।